18 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को पेशवा नाना साहब द्वितीय तीर्थ यात्रा पूरी करके Bithur लौट आया। इस बीच वह अवध की Begum Hazarat Mahal तथा मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर और बेगम जीनत महल आदि से मिलकर भारतव्यापी सशक्त क्रांति की योजना के विचार को अंतिम रूप दे चुका था। इस प्रकार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का वास्तविक जनक पेशवा नाना साहब द्वितीय को ही माना जा सकता है। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि पेशवा नाना साहब ही इस क्रांति का केंद्रीय पात्र था। पेशवा ने क्रांति के भावी नेताओं से परामर्श करके दो मुख्य चिन्ह निश्चित किए। एक था कमल का फूल और दूसरी थी रोटी। कमल का फूल उन पलटनों में घुमाया जाता था जो इस योजना में शामिल की जानी थी। किसी एक पलटन का सिपाही फूल लेकर दूसरी पलटन में जाता था। उस पलटन में वह फूल समस्त भारतीय सिपाहियों के हाथों से होता हुआ अंत में जिसके हाथ में आता था, वह उसे अपने पास की दूसरी पलटन के भारतीय सिपाहियों तक पहुंचाता था। कमल के फूल का पूरी पलटन में घूम जाने का गुप्त अर्थ यह था कि उस पलटन के सिपाही क्रांति में भाग लेने के लिए तैयार हैं। इसी तरह कुछ रोटियों को एक गांव का चौकीदार दूसरे गांव के चौकीदार के पास ले जाता था। वह चौकीदार उस रोटी में से थोड़ी सी खुद खा लेता था और बाकी की रोटियां गांव के दूसरे लोगों को खिलाता था। वह गेहूं अथवा दूसरे आटे की रोटियां बनवाकर पास के गांव में पहुंचाता। इसका मतलब यह होता था कि इस गांव की जनता निकट भविष्य में होने वाली राष्ट्रीय क्रांति के लिए तैयार हो चुकी है। कमल और रोटी के ये प्रतीक सारे भारत के गांवों में जितनी तेजी से पहुंचे, उसे देखकर किसी को भी हैरानी हो सकती है। कमल के फूल और रोटी के साथ पेशवा नाना साहब का एक संदेश भी पहुंचाया जाता था। यह संदेश इस प्रकार था: भाइयों, हम स्वयं विदेशी सरकार की तलवार अपने अंदर घुसा रहे हैं। यदि हम खड़े हो जाएं तो सफलता निश्चित है। कोलकाता से पेशावर तक का सारा मैदान हमारा होगा। इस प्रकार क्रांति के प्रचार के प्रतीक के रूप में रोटियों और लाल कमल के फूल का प्रयोग किया गया। अंग्रेज लेखक ट्रेवेलियन ने अपनी पुस्तक कानपुर में लिखा है, लाल कमल ने सचमुच सारी जनता को एक कर दिया है। बंगाल में जवान और किसान दोनों ही एक भाव, सब कुछ लाल होने जा रहा है की अभिव्यक्ति देते हुए पाए गए।
दिल्ली के तत्कालीन रेजिडेंट चार्ल्स थियोफिलस मेटकाफ ने अपनी पुस्तक Two Native Narratives of Mutiny of Delhi में लिखा है, बंगाल में ऐसी कोई छावनी या स्टेशन नहीं था जहां कमल का प्रसारण न हुआ हो। षड्यंत्र के इस असाधारण प्रतीक का प्रसारण अवध के अंग्रेजी साम्राज्य में विलीनीकरण के पश्चात हुआ। उस काल के कलकत्ता तथा बैरकपुर सहित समस्त बंगाल में चल रही गतिविधियों से अनुमान होता है कि ईस्वी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आरंभ करने में पेशवा नाना साहब की जितनी बड़ी भूमिका थी, उतनी ही बड़ी भूमिका कलकत्ता में निर्वासन व्यतीत कर रहे अवध के नवाब Wazid Ali shah तथा उसके वजीर अली नकी खां की भी थी। बंगाल आर्मी, जो एशिया की सबसे बड़ी एवं आधुनिक फौज थी, उसके एक लाख उनचालीस हजार सिपाहियों में से सात हजार सात सौ छियानवे को छोड़कर बाकी सभी ने अपने ब्रिटिश स्वामियों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। कुछ भारतीय इतिहासकारों के अनुसार कमल का फूल और रोटी के प्रतीक चिन्ह का प्रयोग होने की बात झूठी थी और यह अंग्रेज अधिकारियों द्वारा जानबूझकर गढ़ी गई थी ताकि वे अपने द्वारा किए गए नरसंहार को यह कहकर उचित ठहरा सकें कि यह सरकार के विरुद्ध एक सुनियोजित षड्यंत्र था जिसे कुचला जाना आवश्यक था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के आरंभ में लंदन से प्रकाशित होने वाली टाइम्स मैगजीन का विशेष प्रतिनिधि सर विलियम हॉवर्ड रसल उन दिनों भारत में था। उसने लिखा है, यह एक ऐसा युद्ध था जिसमें लोग अपने धर्म के नाम पर, अपनी कौम के नाम पर बदला लेने के लिए और अपनी आशाओं को पूरा करने के लिए उठ खड़े हुए थे। उस युद्ध में समूचे राष्ट्र ने अपने ऊपर से विदेशियों के जुए को फेंक कर उसकी जगह देशी नरेशों की सत्ता और देशी धर्मों का अधिकार फिर से स्थापित करने का संकल्प लिया था। अगली कड़ी में देखिए, मंगल पांडे ने क्रांति का बिगुल बजा दिया।